हेलो दोस्तों, नमस्कार, welcome to exam master channel. जिन्होंने जूनियर एडेड भर्ती का फॉर्म डाला था, एग्ज़ाम दिया था और एक बार रिज़ल्ट अपना देख चुके हैं, उन्हें मैं कहूँगा कि एक बार फिर से देख लो, क्योंकि भर्ती में पद तो भाई 1500 कुछ ही थे, लेकिन धांधली यहाँ तैंतीस सौ उनहत्तर पदों में हो गई है। मतलब कुल मिलाकर के बात यह है कि शिक्षक भर्ती में पूर्व में जो पास थे उनमें तैंतीस सौ उनहत्तर अभ्यर्थी फेल हो गए। मतलब सोचिए, 1502 पदों पर भर्ती हो रही है कुल, और दो बार रिजल्ट आ रहा है और तैंतीस सौ उनहत्तर अभ्यर्थी का इधर उधर हेर फेर हो जा रहा है। मतलब क्या कहोगे इसे कि इतने लोगों पे धांधली हो गई या जो भी हुआ, मतलब एक बार ठीक से रिजल्ट तो दे दो यार। मतलब क्या था, ऑब्जेक्टिव पेपर था, ऐसा भी नहीं था कि कोई निबंध वाला पेपर था, मेंस की कॉपी जांच रहे हो। मतलब आपके कंप्यूटर इतने पढ़े लिखे नहीं है कि कैसे आप कर रहे हो। चलिए खैर जो भी है, इसका लिंक जो है वो आज एक्टिवेट हो जाएगा और रिजल्ट को जारी कर दिया जाएगा। रिजल्ट में हेर फेर की 132 शिकायतें सही मिली। सोचिए आप, मतलब स्क्रूटनी में नौ सौ पचासी का परिणाम बदला। 17 अक्टूबर 2021 को यह परीक्षा हुई, परीक्षा नियामक प्राधिकारी ने कार्यालय ने किया संशोधन। अच्छा ये बात बताओ, 1502 पद हैं कुल, तैंतीस सौ उनहत्तर अभ्यर्थी फेल हो गए, मतलब पहले ये पास थे। मतलब कोई संतुष्ट होगा इस रिजल्ट से कि यहाँ पर सब कुछ ठीक है, सब कुछ सही है? आपको क्या लगता है? मतलब सचिव ने स्पष्ट कर दिया कि संशोधित परिणाम बुधवार अपराह्न से वेबसाइट 30 सितंबर तक उपलब्ध रहेगा। लीजिए, कुल मिला के कहने का मतलब आपको नहीं लगता कि इकतीस सौ इक्यानवे प्लस एक सौ अठहत्तर मिलाकर के जो है ये संशोधित परिणाम में फेल करना मतलब अनएक्सपेक्टेड है। कोई भी चीज़, पहली बात तो पेपर ठीक से नहीं होता, पेपर ठीक से हो जाए, रिजल्ट देख लो, रिजल्ट की माया, मतलब बच्चों को हर चीज़ के लिए कोर्ट में जाना पड़ता है। संशोधित परिणाम में उत्तीर्ण अभ्यर्थियों की संख्या घटी। ईमानदारी कहाँ है भाई? मैं तो पूछ रहा हूँ कि ईमानदारी कहाँ है, ये शब्द कहाँ है? क्या इस रिजल्ट को देख करके कहा जा सकता है कि ईमानदारी का इस्तेमाल किया गया है? चलिए, सहायक अध्यापक पद पर बयालीस हज़ार छाछठ और प्रधान अध्यापक के लिए पंद्रह सौ चौवालीस अभ्यर्थी उत्तीर्ण हैं। चलिए, ये एक अच्छी बात है कि बयालीस सौ छाछठ लोग उत्तीर्ण हो गए, मतलब नब्बे सत्तानवे के पार हैं इतने लोग, वही साठ पैंसठ कट ऑफ था। तो कुल मिलाकर के मेरिट जो है वो विषयवार अगर जाएगी तो बढ़िया अच्छे अच्छे लोगों का सिलेक्शन हो जाएगा, लेकिन पता नहीं कौन कौन से धांधलेबाजों का भी सिलेक्शन हो जाएगा। एक खबर और यह है कि नौकरी के लिए ठोकर खा रहे बीएड पास, है ना, एमए बीएड टीईटी प्राथमिक उच्च प्राथमिक दोनों स्तर पर मोतीलाल पाल नौकरी की तलाश में ठोकर खा रहे हैं। वर्तमान में ये यमुना पार के एक प्राइवेट स्कूल में पढ़ा रहे हैं। ऐसे ही पता नहीं लाखों अभ्यर्थी, अब इसमें केवल बीएड नहीं बीटीसी और शिक्षा मित्रों की भी बात कर ली जाए, जोड़ देना चाहिए भाई, वो भी तो टी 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 पास है और उनको भी नौकरी का इंतज़ार है। तो कुल मिलाकर के अगर उनका नाम नहीं जोड़ा है तो इस न्यूज़ में उन्होंने थोड़ा सा गलत किया, लेकिन चलिए ये न्यूज़ केवल बीएड से रिलेटेड थी तो ऐसे डाल दिया गया, लेकिन जोड़ना चाहिए, ठीक है। आगे देखिए, यही नहीं, अभी और सुनिए, ये पूरा नोटिस है, देख लीजिए। सम्मिलित थे दो लाख इकहत्तर हज़ार, पास हैं बयालीस हज़ार। चलिए कम से कम मतलब चार हज़ार पदों पर तो इन्होंने धांधली कर ही डाली है। अब आगे चलिए देख लेते हैं कि रिज़ल्ट का लिंक जो है वो दोपहर के बाद से दिखने लगेगा। अभी लिंक आ गया होगा तो आप, आप वेबसाइट पर चेक कर सकते हैं। बाकी ठीक है, आप लोग अपने अपने एक बार मुझे राय दे दीजिए कि आप लोग क्या सोचते हो, मतलब क्या ये उचित है। एक बार कमेंट ज़रूर करना, फिर देखते हैं इस पर क्या करना है।